नमस्कार, मैं हूं आज दीक्षित और आप देख रहे हैं द चेतक न्यूज़। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कल कुशीनगर जिले के तरयासुजान थाना क्षेत्र के रामपुर बंगरा गांव में सुधीर सिंह नाम के शिक्षक की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। हत्या करने वाला गोरखपुर के नन्दानगर का आर्यमन यादव था। आर्यमन यादव सुबह सात बजे गोरख सुबह पाँच बजे गोरखपुर स्थित अपने घर से चला और सात बजे रामपुर बंगरा गांव पहुंच गया। रामपुर बंगरा गांव वो क्या करने आया था या तफ्तीश करने पर पता चला कि अपनी महिला मित्र का जन्मदिन मनाने के लिए वह आर्यमन यादव गोरखपुर से कुशीनगर जिले के रामपुर बंगरा गांव में आया था। रा, आर्यमन रामपुर बंगरा गांव में आता है और वह सुधीर सिंह के बड़े भाई राजेश सिंह का नाम पूछते हुए सीधे उनके घर जाता है। उनके घर जाने के बाद उनकी माताजी से पानी मांगकर पीता है और सुधीर सिंह तब तक अंदर से बाहर आते हैं, उनके ऊपर वो फायरिंग कर देता है। फायरिंग आर्यमन ने अपने पिता की लाइसेंसी रिवाल्वर से की थी। कक्षा बारहवीं की परीक्षा पास करने वाला आर्यमन यादव पिता की लाइसेंसी रिवाल्वर लेकर इतनी सुबह घर से क्यों निकला, यह न ही स्थानीय लोग बता पा रहे हैं, न ही आर्यमन के घर वाले। अब आपको बताते हैं, सुबह आठ बजे आर्यमन यादव ने सुधीर सिंह नाम के शिक्षक की हत्या की। गांव वालों की सूचना पर डेढ़ घंटे की देरी से तरयासुजान थाने की पुलिस पहुंचती है, जबकि घटना स्थल से सिर्फ डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर तिनफेड़िया पुलिस चौकी स्थित है। आक्रोशित सुधीर सिंह की हत्या से आक्रोशित ग्रामीण सुधीर सिंह के घर को घेर लेते हैं। हत्यारोपी घर की छत पर लोडेड पिस्टल लेकर खड़ा होता है और वह हवाई फायरिंग करके ग्रामीणों को डराने की कोशिश करता है। कोई भी ग्रामीण डर के मारे घर के अंदर, घर की छत पर नहीं जा पाता है। लोग अपनी अपनी छतों से तमाशा देख रहे होते हैं। तब तक डेढ़ घंटे तक कोई भी पुलिस वहां नहीं पहुंचती है। डेढ़ घंटे बाद जब तरयासुजान थाने थानाध्यक्ष हरिंदर मिश्रा अपनी फोर्स लेकर वहां पहुंचते हैं और किसी भी तरह वो घर की छत पर जाते हैं तो पीछे से गांव वालों की भीड़ उस छत पर पहुंचती है। गांव वालों की भीड़ उस छत पर पहुंची, किसी भी तरह हरिंदर मिश्रा ने अपनी फोर्स के साथ आर्यमन यादव पर कब्जा किया और जैसे ही आर्यमन यादव पर पुलिस ने कब्जा पाया, भीड़ आर्यमन यादव पर टूट पड़ी। आर्यमन moblynching का शिकार हो गया था।
अभी कुछ महीने पहले की घटना है, महाराष्ट्र के पालघर में दो साधुओं की पीट पीट कर हत्या कर दी गई थी। उन साधुओं का कोई कसूर नहीं था। वह साधु अपने गुरु की समाधि के कार्यक्रम से वापस लौट रहे थे। वो साधु रास्ते में मॉब लीचिंग का शिकार हो गए। ठीक उसी तरह कुछ महीनों बाद कल यानी सोमवार 7 सितंबर 2020 को कुशीनगर जिले में एक मॉब लीचिंग की घटना घटती है। मॉब लीचिंग की घटना जब सोशल मीडिया पर वायरल होने लगी, एक के बाद एक अलग-अलग वीडियो आने लगे, अलग-अलग तर, तरी तरह से वीडियो आने लगे, तो कुशीनगर पुलिस अधीक्षक विनोद कुमार मिश्र ने थानाध्यक्ष हरिंदर मिश्रा को निलंबित कर दिया। थानाध्यक्ष हरिंदर मिश्रा के निलंबित होने की सूचना जब स्थानीय लोगों को मिलती है तो वह पुलिस प्रशासन पर सवाल उठाने लगते। पुलिस प्रशासन पर सवाल आखिर क्यों ना उठाया जाए? पुलिस प्रशासन पर सवाल इसलिए कि जिस हरिंदर मिश्रा ने अपनी जान पर खेलकर लोडेड पिस्टल सहित हत्यारे आर्यमन यादव पर कब्जा किया था, वो सस्पेंड कर दिए गए। और वहीं घटना स्थल से डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर स्थित तिनफड़िया चौकी के चौकी इंचार्ज पर कोई कार्रवाई नहीं। ये कहाँ का न्याय है? यह स्थानीय लोग पूछ रहे हैं। हत्यारोपी तो मॉब लिंचिंग का शिकार हो गया। भीड़ या भीड़ का न्याय, भीड़ का न्याय कहाँ कहाँ तक न्यायोचित है? क्या भीड़ को पुलिस प्रशासन और कानून पर कोई भरोसा नहीं था? भीड़ को कानून और पुलिस प्रशासन पर भरोसा होना चाहिए था कि जब पुलिस ने आर्यमन यादव को अपने कब्जे में ले लिया है तो उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई होती, निश्चित रूप से होनी थी, क्योंकि उसने एक हत्या की थी। लेकिन एक हत्यारे को भीड़ द्वारा पीट पीट कर मार डालना, यह कहाँ का न्याय है? इस घटना की तफ्तीश करने पर पता चला कि आर्यमन घर से सुबह पाँच बजे अपनी माँ से जिम जाने की बात कह के निकला था। आर्यमन घर से पाँच बजे निकलता है, वह रास्ते में अपने एक दोस्त को अपनी स्कूटी पर बैठाता है और उससे अपनी प्रेमिका के जन्मदिन की पार्टी में चलने को कहता है। गोरखपुर से कुशीनगर वह अपने प्रेमिका का जन, का जन्मदिन मनाने आता है। संजोग की बात यह है कि जिस गांव में वह गया था उसी गांव में उसकी प्रेमिका का घर भी था।
तफ्तीश करने पर अलग-अलग कारण निकलकर सामने आएंगे। अलग-अलग बातें स्थानीय लोगों के मुंह से सुनने को मिल रही हैं। यह मामला कुछ लोगों के मुताबिक ज़मीनी विवाद का है। यह मामला कुछ लोगों के मुताबिक प्रेम प्रसंग का है। प्रेम प्रसंग का कैसे, जब आर्यमन यादव का उस लड़की से संबंध था, वो लड़की कौन है उस गांव की? इतनी बड़ी घटना होने के बाद भी उस लड़की और उस लड़की के परिवार वाले सामने नहीं आए। वह लड़की कौन है? क्या कहीं मृतक शिक्षक का उस लड़की से कोई संबंध तो नहीं था? क्या कहीं मृतक शिक्षक के बड़े भाई राजेश सिंह का उस लड़की से कोई संबंध तो नहीं था? आखिर क्यों बारहवीं में पढ़ने वाला एक युवक अपने पिता की लाइसेंसी पिस्टल लेकर गोरखपुर से 80 किलोमीटर दूर कुशीनगर के तरयासुजान थाना क्षेत्र में आकर एक निर्दोष शिक्षक की हत्या कर देता है? अलग-अलग नज़रिए से देखने पर अलग-अलग कारण निकलकर सामने आएंगे। आगे की जानकारी हम आपको देते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, देखते रहिए द चेतक।